हेलो एवरीवन, आप सभी का Ankushacademy में स्वागत है। I hope आप लोग सब अच्छे होंगे और आपकी एग्ज़ाम की तैयारी भी अच्छे से चल रही होगी। आप लोग को पता होगा कि मेरे चैनल पे अभी रेगुलर वीडियो अपलोड नहीं हो पा रही है, कुछ प्रॉब्लम है जिसकी वजह से मुझे टाइम भी नहीं मिल रहा है, उसके लिए मैं सॉरी बोल रही हूँ। और मैं कोशिश करूँगी कि हर रोज़ वीडियो अपलोड हो। और अभी फ़िलहाल मेरे चैनल पे हिस्ट्री का वन लाइनर क्वेश्चन चल रहा है, जिसका आज ये जो भाग है ये चौथा भाग है, इसमें भी हंड्रेड प्लस क्वेश्चन है। इसका तीसरा पार्ट तक हो चुका है। जो लोग नहीं देखे हैं आप मेरे चैनल पे जाइए और उसको देखिए। चलिए शुरू करते हैं। बक्सर का युद्ध हुआ। ये जब बक्सर का युद्ध हुआ, ये कब हुआ था? सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में बक्सर का युद्ध हुआ था। और इसमें अंग्रेजों और मीर कासिम, सिराजुद्दौला वे शाह आलम द्वितीय के बीच ये बक्सर का युद्ध हुआ और इसमें अंग्रेज विजयी हुए। कौन हुए? अंग्रेज विजयी हुए। नेक्स्ट इलाहाबाद की संधि हुआ। तो इलाहाबाद की संधि कब हुआ? सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। कब? सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ। नेक्स्ट है कांग्रेस की स्थापना। तो ये भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछ चुका है। कांग्रेस की जो स्थापना हुआ वो 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी में। कब? 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी में लॉर्ड डफरिन के शासनकाल में कांग्रेस की स्थापना हुई। नेक्स्ट है कांग्रेस का संस्थापक था। तो कांग्रेस का संस्थापक कौन था? ए ओ ह्यूम। कौन? ए ओ ह्यूम कांग्रेस के संस्थापक थे। नेक्स्ट है कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन। तो कांग्रेस का जो प्रथम अधिवेशन मुंबई अठारह सौ पचासी में हुआ, इसकी अध्यक्षता किसने की थी? बोमेश चंद्र बनर्जी। किसने? बोमेश चंद्र बनर्जी ने कांग्रेस की प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। नेक्स्ट है कांग्रेस में फूट पड़ी। तो कौन सा अधिवेशन में कांग्रेस में फूट पड़ी? तो सूरत अधिवेशन, जो कि उन्नीस सौ सात में हुआ था। कब? उन्नीस सौ सात ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट है कांग्रेस के गरम एवं नरम दल एक हो गए। तो ये कब हुए? दोनों कांग्रेस के जो गरम और नरम दल थे वो कब एक हो गए? तो लखनऊ अधिवेशन उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में एक हो गए। नेक्स्ट है कांग्रेस विभाजन के समय भारत का वायसराय था। कांग्रेस विभाजन के समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड मिंटो द्वितीय। कौन? लॉर्ड मिंटो द्वितीय थे। नेक्स्ट है महात्मा गांधी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने। ये जो महात्मा गांधी थे ये सिर्फ एक ही बार राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे, बेलगांव अधिवेशन उन्नीस सौ चौबीस में, जो कि ये कर्नाटक में हुआ था। उस टाइम महात्मा गांधी कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। नेक्स्ट गांधी जी दक्षिण अफ्रीका गए। तो दक्षिण अफ्रीका कब गए थे? अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में गए। और दक्षिण अफ्रीका से भारत कब आए थे? उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में ये फिर भारत आए थे।
नेक्स्ट है गांधी जी ने साबरमती आश्रम, ये जो साबरमती आश्रम है वो कहाँ है? अहमदाबाद में। तो इसकी स्थापना कब की गई? 1916 ईस्वी में इसकी स्थापना की गई। नेक्स्ट है कांग्रेस के प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष, तो कांग्रेस के प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष कौन थे? जॉर्ज यूले। कौन थे? जॉर्ज यूले जो थे वो कांग्रेस के प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष थे। नेक्स्ट है कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष, ये भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष, तो वो कौन थे? बदरुद्दीन तैयबजी। ये जो थे वो कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे। नेक्स्ट है स्वदेशी आंदोलन प्रारंभ हुआ, तो स्वदेशी आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? 1905 ईस्वी में स्वदेशी आंदोलन प्रारंभ हुआ। नेक्स्ट है मुस्लिम लीग की स्थापना, तो मुस्लिम लीग की स्थापना जो हुआ था वो 1906 ईस्वी में हुआ था और इसका श्रेय किसको जाता है? सलीमुल्लाह और आगा खां को इसका श्रेय जाता है। नेक्स्ट है मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान का प्रस्ताव पारित किया, तो पाकिस्तान का प्रस्ताव कब पारित किया था? 1940 ईस्वी में लाहौर अधिवेशन में। कब? 1940 में लाहौर अधिवेशन में पाकिस्तान का प्रस्ताव पारित किया था। नेक्स्ट है पाकिस्तान शब्द के जन्मदाता थे, तो पाकिस्तान शब्द के जन्मदाता कौन थे? चौधरी रहमत अली थे। नेक्स्ट है पाकिस्तान के प्रथम प्रधानमंत्री, तो इसके प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? लियाकत अली। ये जो लियाकत अली थे वो पाकिस्तान के प्रथम प्रधानमंत्री थे। नेक्स्ट है पूर्ण स्वतंत्रता की मांग का प्रस्ताव रखा गया था, तो ये कब रखा गया था? लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में ये रखा गया था। नेक्स्ट है भारत की स्वतंत्रता की घोषणा की थी, तो भारत की स्वतंत्रता की घोषणा किसने की थी? क्लीमेंट एटली, जो कि ये ब्रिटिश प्रधानमंत्री थे। कौन? ब्रिटिश प्रधानमंत्री थे। नेक्स्ट है गदर पार्टी की स्थापना, तो गदर पार्टी की स्थापना 1913 में और लाला हरदयाल के द्वारा किया गया और कहाँ? सैन फ्रांसिस्को जो कि अमेरिका में हुआ था। नेक्स्ट है होम रूल आंदोलन की प्रणेता थी, तो कौन थी? Annie Besant. नेक्स्ट है काला कानून कहा गया, तो काला कानून किसको कहा गया? रॉलेट एक्ट को कहा गया। और ये जो रॉलेट एक्ट है ये कब पारित हुआ? 1919 ईस्वी में। कब? 1919 ईस्वी में ये पारित हुआ। नेक्स्ट है गांधी जी को अर्धनंगा फकीर किसने कहा था या फिर कौन कहा था? तो विंस्टन चर्चिल ने गांधी जी को अर्धनंगा फकीर कहा था। नेक्स्ट है महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता कहा था, तो महात्मा गांधी को सर्वप्रथम जो राष्ट्रपिता कहा था वो सुभाष चंद्र बोस ने। कब? सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। नेक्स्ट है भारत में गांधी जी का प्रथम सत्याग्रह था, तो भारत में गांधी जी का जो प्रथम सत्याग्रह था वो चंपारण सत्याग्रह, और ये चंपारण कहाँ है? बिहार में, जो कि 1917 में हुआ था। नेक्स्ट है ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी, तो ईस्ट इंडिया कंपनी कब आई थी? 1600 ईस्वी में आई थी। नेक्स्ट है साइमन कमीशन भारत आया था, तो साइमन कमीशन भारत कब आया था? 1928 ईस्वी में आया था।
नेक्स्ट है क्रिप्स मिशन भारत आया, तो ये कब? मार्च 1942 में आया था। नेक्स्ट है कैबिनेट मिशन की अध्यक्षता की थी, तो कैबिनेट मिशन की अध्यक्षता किसने की थी? लॉर्ड पेंथिक लॉरेंस ने। नेक्स्ट है बाज बहादुर शासक था, वो कहाँ का था? तो ये मालवा का शासक था। नेक्स्ट है नेहरू एक राष्ट्रभक्त है जबकि जिन्ना एक राजनीतिक कहा है, तो ये किसने कहा था? मौलाना आज़ाद ने ये कहा था। नेक्स्ट है सबसे पहले भारत आया था, तो सबसे पहले जो भारत आया था वो पुर्तगाली आए। कौन? पुर्तगाली सबसे पहले भारत आए थे और पुर्तगाली ही सबसे बाद में ये भारत छोड़ के गए भी। नेक्स्ट है भारत आने वाला प्रथम पुर्तगाली था, तो प्रथम पुर्तगाली वास्को डी गामा जो कि चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में ये भारत आया था और कालीकट पहुंचा था। नेक्स्ट है दूसरी बार वास्को डी गामा भारत आया, तो दूसरी बार जब वास्को डी गामा भारत आया तो 1502 ईस्वी में आया था। नेक्स्ट है पुर्तगाली शक्ति का संस्थापक, तो पुर्तगाली शक्ति का संस्थापक कौन था? अल्बुकर्क। कौन? अल्बुकर्क। नेक्स्ट है पुर्तगालियों ने अपनी पहली फैक्ट्री दुर्ग स्थापित किया, तो पुर्तगालियों ने जो अपनी पहली फैक्ट्री बनाई थी वो कोचीन में, कहाँ? कोचीन में बनाई थी 1503 ईस्वी में, 1503 ईस्वी में बनाई थी। नेक्स्ट है पुर्तगालियों ने गोवा पर कब्जा किया, तो कब किया? 1510 ईस्वी में पुर्तगाली ने गोवा पर कब्जा किया। नेक्स्ट है अंग्रेजों ने 1608 में अपनी पहली फैक्ट्री सूरत में स्थापित की थी, तो जहांगीर की अनुमति से की थी। नेक्स्ट है भारत में पहला पुर्तगाली गवर्नर कौन और कब बना? तो भारत में जो पहला पुर्तगाली गवर्नर बना वो फ्रांसिस्को द अल्मीडा 1505 ईस्वी में बना। नेक्स्ट है विदेशियों के भारत आने का क्रम, तो सबसे पहले पुर्तगाली आए, डच आए, उसके बाद फिर अंग्रेज आए, डेनिश आए, फ्रांसीसी आए और स्वीडिश आए। नेक्स्ट है भारत आने वाला पहला अंग्रेज, तो भारत आने वाला जो पहला अंग्रेज था वो मिल्डेन हॉल। कौन था? Milden Hall. Next है अमीर खुसरो के गुरु, तो अमीर खुसरो के गुरु कौन थे? नियामुद्दीन औलिया। कौन? नियामुद्दीन औलिया जो थे वो अमीर खुसरो के गुरु थे। नेक्स्ट है चंदेल वंश का संस्थापक, तो चंदेल वंश का जो संस्थापक थे वो नुनुक। कौन थे? ननहुक जो थे वो चंदेल वंश के संस्थापक थे। नेक्स्ट है खजुराहो मंदिर को बनवाया, तो खजुराहो मंदिर को किसने बनवाया? चंदेल शासकों ने बनवाया। नेक्स्ट है खजुराहो का मंदिर बना, ये नागर शैली में बना है। नेक्स्ट है भुवनेश्वर में लिंगराज मंदिर का निर्माण करवाया, तो केसरी वंश का राजा अयाति केसरी ने किया। नेक्स्ट है सती प्रथा का अंत किया, ये भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया, सती प्रथा का अंत, तो ये किसने किया? लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने अठारह सौ उनतीस ईस्वी में सती प्रथा का अंत किया।
नेक्स्ट है धन के निष्कासन का सिद्धांत अठारह सौ सड़सठ में दिया था, तो ये किसने दिया था? दादा भाई नेहरू जी। और ये भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट है भारत भारतीयों के लिए ये नारा किसने दिया है? तो आर्य समाज ने। नेक्स्ट है ताजमहल का निर्माण हुआ था, तो ताजमहल का जो निर्माण हुआ वो सोलह सौ बत्तीस से सोलह सौ बावन ईस्वी में निर्माण हुआ था। नेक्स्ट है ताजमहल मकबरे की योजना तैयार किया था, तो ये किसने किया? उस्ताद ईसा खां जो कि पर्सिया का था, उन्होंने ही ताजमहल मकबरे का योजना तैयार किया था। नेक्स्ट है गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण हुआ, तो गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ? उन्नीस सौ ग्यारह में। और इंडिया गेट का निर्माण कब हुआ? तो ये इंडिया गेट उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में। नेक्स्ट है प्रिंस ऑफ वेल्स का भारत आगमन, ये कब आए थे? उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में ये भारत आए थे। नेक्स्ट है भारत की राजधानी कोलकाता से दिल्ली स्थापित किया, तो कब? उन्नीस सौ बारह में लॉर्ड हॉटिंग द्वितीय के समय कलकत्ता से दिल्ली स्थापित हुआ। नेक्स्ट है गोलकुंडा स्थित है, तो गोलकुंडा हैदराबाद में है। नेक्स्ट है हम्पी स्थित है, ये कर्नाटक के वेलोरी जिले में है। नेक्स्ट है अहमदनगर का विलय हुआ, तो ये कब हुआ? सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में हुआ। नेक्स्ट है भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी दी गई, तो कब दी गई? तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को ये तीनों को एक ही साथ फांसी पड़ा था। नेक्स्ट है कर्नाटक में स्थित गौतमेश्वर की मूर्ति का निर्माण करवाया था, तो किसने करवाया था? चामुंड राय ने करवाया था। नेक्स्ट है वांडीवास का युद्ध हुआ, तो ये जो वांडीवास का युद्ध है वो सत्रह सौ साठ ईस्वी में हुआ था और फ्रांसीसियों और अंग्रेज के बीच ये युद्ध हुआ। नेक्स्ट है विख्यात तट मंदिर स्थित है, ये कहाँ है? मालम मालमपुर में है। नेक्स्ट है नटराज मंदिर स्थित है, तो नटराज मंदिर कहाँ है? ये चेन्नई में है। नेक्स्ट है कोणार्क के सूर्य मंदिर को बनवाया था, तो ये किसने बनवाया था? नरसिंह देव, तेरहवीं सदी में ये बना था और इसको नरसिंह देव ने बनवाए थे। नेक्स्ट है ब्लैक पेगोडा कहा कहलाता है, तो ये जो कोणार्क का सूर्य मंदिर है उसको ब्लैक पेगोडा के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है आज़ाद हिंद फौज की संकल्पना की थी, तो किसने की थी? कैप्टन मोहन सिंह ने। किसने? कैप्टन मोहन सिंह ने। नेक्स्ट है अबुल फजल की हत्या की, तो अबुल फजल की हत्या किसने की थी? वीर सिंह बुंदेला ने। किसने? वीर सिंह बुंदेला ने। नेक्स्ट है आज़ाद हिंद फौज की स्थापना की गई थी, तो आज़ाद हिंद फौज की स्थापना रास बिहारी बोस द्वारा उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में, कब? उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में की गई। नेक्स्ट है आज़ाद हिंद सरकार के संस्थापक थे, तो ये कौन थे? सुभाष चंद्र बोस थे।
नेक्स्ट है स्वतंत्र भारत के झंडे का डिजाइन किया था तो पिंगली वेंकैया ने किया था। नेक्स्ट है प्रथम गोलमेज सम्मेलन हुआ, तो जो प्रथम गोलमेज सम्मेलन हुआ वो 12 नवंबर 1930 को लंदन में हुआ था। नेक्स्ट है पर, नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रथम गोलमेज सम्मेलन का उद्घाटन किया था, ये किसने किया था? सम्राट जॉर्ज पंचम ने प्रथम गोलमेज सम्मेलन का उद्घाटन किया था। नेक्स्ट है प्रथम गोलमेज मेज सम्मेलन की अध्यक्षता की थी तो प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड ने की थी। नेक्स्ट है प्रथम गोलमेज सम्मेलन के समय भारत का वायसराय था, तो भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड इरविन उस टाइम भारत के वायसराय थे। नेक्स्ट है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, तो ये 1931 में लंदन में हुआ था। नेक्स्ट है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि थे, तो वो कौन थे? महात्मा गांधी। जो महात्मा गांधी थे ये द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में ही भाग लिए थे। नेक्स्ट है तिरुपति मंदिर अवस्थित है, तो ये कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में है। नेक्स्ट है भारत चीन के बीच पंचशील समझौता हुआ था, ये कब हुआ था? 20 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को हुआ था। नेक्स्ट है अवध का अंतिम नवाब था, वो कौन था? वाजिद अली शाह। नेक्स्ट है लखनऊ से पहले अवध की राजधानी कहाँ थी? फैजाबाद। नेक्स्ट है पिंडारियों का उन्मूलन करता वो कौन थे? लॉर्ड हेस्टिंग। नेक्स्ट है बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना 1916 में किया था, तो किसने किया था? पंडित मदन मोहन मालवीय ने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना 1916 ईस्वी में की थी। नेक्स्ट है भारत में पहला पार्थियन शासक वो कौन था? माउस। नेक्स्ट है गोलकुंडा की संधि हुई, ये कब हुई? सोलह सौ छप्पन ईस्वी में। नेक्स्ट है द लास्ट जजमेंट कृति है, तो ये किसका है? माइकल एंजेलो का है। नेक्स्ट है गांधी इरविन समझौता हुआ, तो गांधी इरविन समझौता कब हुआ? 1931 ईस्वी में। नेक्स्ट है म्यूनिक पैक्ट संपन्न हुआ, तो ये कब? 1938 ईस्वी में। नेक्स्ट है शिमला सम्मेलन हुआ, तो ये कब हुआ? 25 जून 1945 को। नेक्स्ट है खुले द्वार की नीति का प्रतिपादक थे, तो कौन थे? जॉन हे। नेक्स्ट है स्वराज पार्टी की स्थापना, तो स्वराज पार्टी की स्थापना 1923 में की गई। नेक्स्ट है तेनालीराम, नेक्स्ट है तेनालीराम दरबारी थे, तो ये किसके थे? कृष्णदेव राय के। नेक्स्ट है ब्राह्मण समाज आधारित है, तो ये किस पे आधारित है? एकेश्वरवाद पे ये आधारित है। नेक्स्ट है दास प्रथा अवैध घोषित किया गया, तो कब? 1843 में। नेक्स्ट है वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट पारित हुआ, तो 1878 में लॉर्ड लिटन द्वारा।
नेक्स्ट है वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को रद्द किया गया तो अठारह में लॉर्ड रिपन ने। नेक्स्ट है ओहम विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? गोमधर कुंवर ने 1828 में अहम असम में ये किया था। नेक्स्ट है प्रथम मदरसा की स्थापना वारेन हेस्टिंग ने की थी, कहाँ पे? सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में कोलकाता में। नेक्स्ट है बंगाल में भयंकर अकाल पड़ा तो ये कब पड़ा? सत्रह सौ सत्तर ईस्वी में पड़ा था। नेक्स्ट है बंगाल में द्वैत शासन का संस्थापक तो ये कौन था? Robert Clive. नेक्स्ट है बंगाल में द्वैत शासन को समाप्त किया तो द्वैत शासन को समाप्त किसने किया? वारेन हेस्टिंग सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में। नेक्स्ट है बंगाल का पहला गवर्नर जनरल, तो बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन थे? Warren Hastings. नेक्स्ट है बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त लागू किया गया तो अस्थायी बंदोबस्त लागू किया गया लॉर्ड कॉर्नवालिस 22 मार्च सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में लागू किया गया। नेक्स्ट है बंगाल की मुक्ति सृजन तो ये कब? सत्रह सौ इकहत्तर ईस्वी में हुआ। नेक्स्ट नेक्स्ट है बांग्लादेश की मुक्ति सृजन उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी के समय पाकिस्तान का शासक था। जब बांग्लादेश की मुक्ति सृजन हो रहा था उस टाइम पाकिस्तान का शासक कौन था? याह्या खान। कौन? याह्या खान। आज का भी सेशन अगर देखा जाए तो इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सारे क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछे जाते हैं और हंड्रेड प्लस क्वेश्चन है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप इस वीडियो को पसंद करेंगे और एक से दो बार इस वीडियो को ज़रूर देखिए ताकि आपको सारे क्वेश्चन का आंसर भी याद हो जाए। और अगर पीडीएफ के द्वारा पढ़ना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम पे ये पीडीएफ मिल जाएगा, आप वहाँ से डाउनलोड करके इसको पढ़ सकते हैं। और हमारे चैनल पे जो नए हैं, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.